स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल diploma classes में। तो आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग 2022 में bihar polytechnic का प्रवेश परीक्षा दिए थे और रैंक कार्ड यानी रिजल्ट आ जाने के बाद पॉलिटेक्निक कॉलेज में एडमिशन के लिए अपना counselling जो है उसको करा चुके थे। लेकिन क्या था, रैंक अधिक होने की वजह से ना ही इनको फर्स्ट राउंड में एडमिशन मिला और ना ही सेकंड राउंड में। तो ये लोग क्या कर रहे हैं, लगातार हमारे youtube चैनल पर कमेंट कर रहे हैं कि सर हमें सेकंड राउंड में भी पॉलिटेक्निक कॉलेज नहीं मिला, तो अब हम क्या करें। तो देखिए, अब आपको mop up counselling में भाग लेना होगा। तो बहुत सारे स्टूडेंट के द्वारा कमेंट किया गया है कि सर बता दीजिए कि bihar polytechnic का mop up counselling क्या होता है, कैसे होता है। तो देखिए, अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आपको इस वीडियो के अंदर bihar polytechnic mop up counselling का जो प्रोसेस है ये पूरा समझ में आ जाएगा। और वैसे स्टूडेंट जो लोग पूछ रहे थे कि mop up counselling आखिर कब से होगा, तो आपको ये भी मालूम चल जाएगा। अगर आप लोग bihar polytechnic 2022 के स्टूडेंट हैं और खुद के मोबाइल से यह जानना चाहते हैं कि bihar polytechnic 2022 का mop up counselling आखिर कब से होगा, तो सबसे पहले आप सभी को अपने मोबाइल में जो है क्रोम ब्राउजर है इसको ओपन कर लेना होगा और ओपन करके सर्च बार में सर्च करना होगा B C E C E। तो आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे सर्च कर दिया गया है। अब आपको एक बार क्लिक कर देना होगा और जैसे आप लोग क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल के स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखेगा। देखिए H T T P S B C E C B board dot Bihar dot gov dot in, फिर उसके नीचे लिखेगा बी सी ई सी ई। तब आपको एक बार यहाँ पर क्लिक कर देना है और जैसे आप लोग यहाँ पर क्लिक कीजिएगा तो आपके मोबाइल के स्क्रीन पे कुछ इस प्रकार से दिखेगा बिहार संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा परिषद, और उसके नीचे लिखेगा Bihar combined entrance competitive examination board, यानी यह bihar polytechnic यानी बी सी ई सी बी का ऑफिशियल वेबसाइट है। और हम यही से आप सभी को बताने वाले हैं कि bihar polytechnic का mop up round counselling कब से होगा। तो इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा कि हमारे चैनल diploma classes के माध्यम से bihar polytechnic के फॉर्म से लेकर के एडमिशन तक जितने सारे प्रोसेस है उसके ऊपर वीडियो को बनाया जाता है। तो चलिए फाइनली आप सभी को बता दें कि जो आप लोगों का mop up counselling है आखिर कब से शुरू हो जाएगा। तो देखिए, इसके लिए हमको bihar polytechnic के एक ऑफिशियल जो है नोटिस के ऊपर जाना होगा। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं कि यह bihar polytechnic का ऑफिशियल नोटिस है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। और इसमें बताया गया है कि जो सेकंड राउंड का एडमिशन है ये फाइनली आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कब तक कंप्लीट हो जाएगा। और जैसे ही कंप्लीट हो जाएगा इसके दो दिन के बाद से, यानी 15 अक्टूबर से जो है mop up counselling का जो नोटिस है वो फाइनली आ जाएगा कि mop up counselling कब से होगा। अब चलिए आप सभी को बता दें कि mop up counselling क्या है और इसका प्रोसेस क्या है। तो देखिए, mop up counselling एक प्रकार का ऑफलाइन counselling है, लेकिन इसके लिए जो ऑनलाइन विलिंगनेस है इसको सबमिट करना होता है। तो आप लोग पूछिएगा कि जो विलिंगनेस है इसको कैसे सबमिट करेंगे। तो देखिए, आज से 3 या 4 दिन के बाद बीसीईसी के ऑफिशियल साइट पे एक जगह दिखेगा bihar polytechnic mop up counselling willingness submit here. तो आपको वहां पर क्लिक करके अपना डेट ऑफ बर्थ और रोल नंबर को डाल करके विलिंगनेस को सबमिट कर देना होगा। और जैसे ही आप लोग सबमिट कर दीजिएगा उसके 2 या 3 दिन बाद एक पीडीएफ आएगा और पीडीएफ में बहुत सारा रोल नंबर होगा। तो वहाँ पे आपको अपना रोल नंबर मिलाना होगा और जब आपका रोल नंबर मैच कर जाएगा तो उसके बगल में लिखा होगा कि पटना में इस तारीख को इतना बजे ज-, आपको आना है। अगर आप लोग उस दिन चले जाते हैं तो आपको bihar polytechnic कॉलेज में कोई ना कोई ब्रांच जो है आपको मिल जाएगा। तो बस यही प्रोसेस है bihar polytechnic mop up counselling का। तो इस वीडियो से स-, संबंधित कोई भी क्वेश्चन होगा, कोई भी डाउट्स होगा तो आप लोग कमेंट करके हमसे सीधे पूछ सकते हैं।